आजको जमान अमा सबय वंदा तेरे जगडा को ब्यू वने को मोबाईल फुन पती पतनी आपनो कुरा एकरकालाई शियर गरना पड़ छे यदी हजुर जगडा चानुन न वने मोबाईल मा पास्वर पनी एस्तो लगाउनुस पुरा परिवारलाई था होस आज अजुर ले के काम गरनो वो का जानो वो के लिये राउन वो सब कुरा आपनो घर वित्र वसेर आपनो परिवारलाई बताउने कोशिस गरनोई यो नियम बनाउनुस राती जब हजुर अर बोजन गनोंचा ततपस साथ के समय पांच-दस मिनेट आपनो परिवारलाई दिनोस तरा आज मोबाईल को जमानामा घरमा यदी पांच जाना चन वने ती पांच जाना पनी मुश्किल ले वेटोंचन खाना पनी एकई साथ बसे रखा देनन कोई मोबाईल चलार योको नामा बसे रखाई रहेको चा कोई बेडरूम बित्र बसे रखाई रहेको चा मोबाईल को कारण आज धेरे दुश्मनी वडी रहेको चा आपंते संग वेटुना मुश्किल च, परिवार का सदस्य संग वेटुना मुश्किल च, सवेको कारण मोबाईल रमाता पारवती भन्दे नुँँँच, हमी अरु बिच कईले जगडाओ देना नारज जी माराज भन्नुँँचा कि मैया तेस वह एवटा खुरा बताऊनोश भगवान संकर को गलामा भएको मुंड माला कसको मैया लाई थानी थिये ना मात पारवती भन्नुँँचा मैली यो कुरा सोदे को थिये ना साइद ऐसे कारण भगवान ले भन्नुँँआ ना एदी सोदे को भए अवस्य भन्नुँँदिनो उन्थियो नारज जी माराज भन्नुँँचा मैया एवटा काम गरनों मचे यावटा गए भगवान संकर ध्यान बाट उठे पचिवाले मेरा प्रणाम सुनाई दिनो हुस रहजुर सोद्नुँवला नारज जी निस्किनुवायो अब माता पारवती लाए अत्यन्त रीश उठे को क्रोध आयो पहिला पहिला रीश उठे को अवस्थामा एवटा भवन छुट्टै वनाएंते को भवन त्यों भवनमा गएर रीशाय को बेक्ती बस थे जो पनी को भवनमा यदि प्रवेश गरे भने थाउन त्यों कि क्रोध बहुत ज्यादा देरैनी उर रीश उठे को छा मैया पारवति को भवनमा जानु भवेश को भवनमा गएर त्यन्त रिशायर मैया बसनु भवेश को भगवान संकर आउनु भवेश कैलास भित्र भगवान ने देखनु भईको तो रोज मैया चरण धुना को लागी द्वार सम्मा आउन उन्तिया आजत माता पारवति आउन भईन स्वागत को लागी संकर भगवान विचार गनुच आज के भई होला किन पारवति रिशाइन खोजदेई जानु भईको को भवनमा मैया देखिनु भई एर पारवति लाई फकाउन धालनु भगवान संकर वननुच पारवति के भई हो मैया वननुच अजुर मसंग कुरे न गनु तेसवची भगवान संकर फकाऊन धालनुए यदी जवसम मालाई कारण थाऊ देने तवसम महिले अजुले कसरी मनाऊने तेशबचे माता पार्बती वन्णुँँचा अज़ुर वन्णुँँट्यों मला अत्ती प्रेम गन्णुँँचा और हजुले युपणी वन्णुँवाई को थियो मा क्यी पणी कुरा लुकाँ दिना ती ढूलो कुरा मसंग लुकाँ नुँँवाई इसको अर्थ हो अजुले मलाई माया गनो देना माता पारवती को कुरा सुनेर भगवान संकर वन्नुचा यती स्तानो कुरा लाई लियेरा आजा हजुर मसंगर इसाउन वाय पारवती यदी हजुले सुन्न वाय को वाय मा पहले बंदिन थे माता पार्वती वन्नोंच रदे रदे Japan और माता पार्वती खलिंदुनोंच रदे ब्यार्से बुलो आधे Para भगवान संकर लाई सुन्नु भईयो भगवान वन्नुँँच देवी हजुर को याद माजव हजुर को मृत्युँँँँँँच हजुर लाई भुल्ना नसकेर सिर्को माला वनायर मैले धारण गरेको पारवतीजी सुन्नोंच अजुरको मृत्तियु उदे न वगवान संकर वन्नोंच मैले अमर कथा स्रवन पान गरेकोचु तेसाई कारण मेरों मृत्तियु उदे न मैयाले अब एकदमे जीद गनुवै मलाई पनी अमर कथा सुन्न मन्च हजुर सुनावनोंच संकर वगवान वन्नोंच देभी अमर कथा कैलास मा बसेर सुनावन संबब छैन किनकी कैलास मा अरुकोचन भूत प्रेत पिसाच डाकिनी साथकिनी सब कैलास परवतमा छन इने अले सुने वने इने अरुपनी अमर हुन्चन तेसे कारण या बाटा हमी थोरे पर जानोंपर छे टाड़ा मैया पारवतिला लेर भगवान संकर जानोवय अमर नाथ अमर नाथ एउटा सुन्दर दिभ्य धाम हो त्याहा गयर भगवान संकर वन्नोंच देवी अब हजुर एकदम सांती ले कथा स्रवन पान गरनोंच मैया पारवतिय त्यंत प्रशन नहुन भगवान को आदेश लियर त्याहा भगवान का समस्त जीव जन्तुलाई मैया भगावन देनोंच ताली वजायर माता पारवतिले सम्पूर्ण जीवलाई भगवान भगवान भगवाई तर मैया ले देखनु भगवाई गो एवटा छो अस्तानु अंडा त्याहा थियो मैया ले विचार गणु भगवाई कि यो अंडाले केनी कथा सुलना रो तेस्पची आउनुबाय भगवान संकर आनंद सिता आखा वंद गरिरादिभ्यासन मा विराज मान भणान जा सांत शुरूपमा तेस्पची माता पारवति जमीन मा तल्ला वश्णु भयो भगवान को सन्मुख माता पारवति वस्णु भयोचा आउनुबय भगवान संकर आनंद सिता आखा वंद गरिरा दिप्व्यासन मा विराजमान हुनां छा सांत शुरूप मा तेस्पचे माता पारवती जमीन मा तल्ल वस्नुभयो भगवान को सनमुख माता पारवती वस्नुभय को छा सज्जन व्रिंद जैले पनी भगवत कथा सुन्दा यो नियम हो सदै भरे बक्ता को सनमुख ठीक अगाडी श्रोत्ता हरू वस्नुपर दच यदि कईले कई बक्ता वंदा पछाडी वस्ने कथा सुनियो वने चोरी गरिर सुने को मानिन छा तेसे कारण सदै भरी सनमुख वसेर सामने वसेर ने कथा सुन्दो परच माता पारवती अगाडी वस्नुवय भगवान वन्नुँच देवी बीच बीच महाजुर ओम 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 सब्द उच्छारण कर दिनो ला मैया पारवती अती प्रेम को साथ मा यो कथा को नियम हुमाराज श्रिमद भगवत कथा जब भगवान संकर ले माता भवानी लाई माता पारवती लाई सुनावनुभयो त्यो समय मा भगवान आखा बंद गरे रा भगवत को नियम अत्यंत सुन्दर चा पहिला को जमानामा बीच बीच मा नाचने काउने पनी उदेई न थिए बक्ता केवल आखा बंद गरेरा कथा सुनाईन थिए तरा आजको समय कली यूग कलोव के सब किर्तना जबसम्म किर्तन हो देईन भजन हो देईन नाचि देन तबसम्म निद्रा लाक्षिन निद्रा देवी कथा पंडाल मा घुमी राक्षिन कसले अली-अली अल्ची मानेओ तेसाई वीत्रा प्रवेश गरों वनेरा तेसाई कारण तुमा बीच बीच मा अजुर अलाए बोलना लाँ उचुने बोलो ना थोड़ा प्रेम से बोलो ना रधे रधे आज पनी अजुर अरु अत्ती रामरी देखिनु वाज़ा एकदमे मन पर्यों क्यार से बोलो माता पारवती अगाडी वस्नुवे वगवान संकर आखा वंद गरेरा भगवान को कथा स्रवन गराउन प्रारंब गर्नोंच सुन्दर भागवत कथा अठार हजार स्लोकले भरिये को स्रीमद भागवत महा पुराण स्री कैलास पती भगवान संकर गाउदे उनुँँच मैया पारवती सुन्दे उनुँच बीज बीज मा माता पारवती ओम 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 उच्छारन गर्दे उनुँच जब कथा प्रारंब भय जयकार भगवान ले लगावन बोलो भागवत महा पुराणे को अब सुन्दर भाचन भगवान ले गनुभायो मैया पारवती सुन्दे उनुँच र जयकार लगावने बित्तिकेत्यो अंडा जुन्तियो जमीन मा खस्यो र फूटियो त्या बाट योटा सानु पक्षी प्रकटवायो सुक पक्षी र त्यु पक्षी आये र भगवान वं मैया सुत्ननु भयो निदावनु भयो र पक्षी लाई वड़ा चिंता भयो अब मैया बीचमा ओम ओम उच्चारण गरने भगवान कथा रोग दिनोंच अब तेस्पचि त्यो सुक पक्षी ले माता पारवतीको अवाजलाई कपी गरेर सेम तेई अवाजमा ओम सब्द सुगा लाई सुगा मा अरूक आवाज कपी गरने क्वालीटी उन्चाई ना एदी अजुले राम राम बोलना सिकाऊनु भयो ने सुगा ले पनी बोलच्या तेस सुगा ले माता पारवतीको जस्ते आवाजमा बीच बीच मा ओम ओम उम उच्चारण गर देनुंच तेस पुर्ण भयो भगवान संकले फेरी पनी जयकार लगाउनु भयो बोलो भागवत महा पुराण को अब तेस पचिता माता पारवती जागनु भयो मैया ले सुगनु भयो प्रभु अगाडी के वया अगाडीको कथा बन्नु भगवान वन्चा कथा तो पूरे सक्कियो मैया माले बड़ा अश्चरे चकित मैया हुनु भयो मैया बन्नु उन्चा कि प्रभु मैले तो पूरा कथा सुन्नी पाइना मत निदाये को थी मलाये तो निद लागे को थियो भगवान ले भन्नु भयो तेस वै ओम सब्द कसले उच्छारण गर्यो तेति कैमा सुक पक्षी भचाडी भागनु भयो तो पक्षी व्यास्ची को धर्म पत्नी को मुख को द्वारवाट भीत्र प्रवेश करनु भयो बाईर घाम्मा कपाल सुखाई रखनु भयो तियो व्यास्ची को पत्नी मुख को द्वारवाट भीत्र पक्षी प्रवेश कर्यो भगवान संकर त्रि दिन पाचि दर्शन दिन भैं। तक पजाथ, आज विंद ब्यास ची भनोंच, महराज रत्डी मॉन। अमर कथा को महिमा के रहलारा अमर कथा को तो महिमा ने घतम उन्च तेस कारण प्रभु अजुर सांत बहेरा कैलास जानो हस भगवान संकर भूत भावन आसुतोस एक पलमा गुस्ता उन्च एक पलमा प्रसन उन्च भगवान अत्यंत प्रसन बहेरा त्यां बटक कैलास तरफ जान भया बोलो संकर भगवान को जैवान रद तेई सुक पक्षी बारा बरस सम्म आपनो आमा को गरवमा रहे रद बारा बरस पची साक्षात भगवान ले भनवयमा तीमी माती मेरो माया को प्रभाब पार दिन तिस पची सुकदेव जी को रूपमा तेई सुक पक्षी प्रकट होनो भय को बोलो सुकदेव भगवान को